आइए ragni के मंच के माध्यम से आदेश मिला, आइए ragni का सुनिएगा, ragni में क्या लिखा क्या बताया, सुनिएगा उपदेश के माध्यम से कैसे लिखा। बताया प्रेमी श्रोताओं कि आज के जमाने में किसी इंसान के पास 2 मिनट भी बैठने का घर नहीं है। अगर कोई इंसान आपसे ज्यादा अटैच हो रहा है और कभी आपके पास आया नहीं तो ये समझो उसमें उसका कोई ना कोई लालच जरूर है। आइए इस ragni के माध्यम से कवि महोदय ने बताया कि आज के जमाने में इंसान को अपने ऊपर से ज्यादा किसी के ऊपर विश्वास नहीं करना चाहिए। क्या बताया जरा सुनिएगा कैसे। हेरे सोच समझ के है चलियो रे लोगों, या ते बुरा जमाना आया रे, और झूठ कपट और छल बेईमानी पाप जगत में छाया रे। झूठ कपट छल बेईमानी पाप जगत में छाया रे। और सोच समझ के चलियो लोगों, बुरा जमाना आया रे। झूठ कपट छल बेईमानी पाप जगत में छाया रे। झूठ कपट छल बेईमानी पाप जगत में छाया रे। कि सोच समझ के चलियो लोगों, या ते बुरा जमाना आया रे, झूठ कपट और छल बेईमानी पाप जगत में छाया रे। बताया पहली कली में कि आप सभी जानते हैं अगर वनवास दिया गया तो श्री रामचंद्र जी को और मां सीता को दिया गया, लेकिन उनके साथ वन में गए उनके भाई लक्ष्मण। कहा कि अगर बड़े भाई वन में जाएंगे तो उनके पीछे पीछे छोटा भाई भी जाएगा। वो था भाई का प्यार। आज के जमाने में अगर बड़ा भाई घर में रह जाए और छोटा भाई कहीं बाहर चला जाए और बड़ी पोस्ट पे लग जाए तो बड़ा भाई चिढ़ने लगता है कि मैं घर में रह गया लेकिन मेरा छोटा भाई बड़ा पोस्ट पे लग गया, आखिर ऐसा क्यों? यह है छल और कपट। क्या बताया पहली कली में? और भाई की जड़, भाई की जड़ भाई काटे, भाई की जड़ भाई काटे, ऐसा भाई मरियो रे। जिस जननी के ममता कोन्या, ऐसी माई मरियो रे। खानदान के पट्टा लावे, ऐसी जाई मरियो रे। गैर मर्द संग, गैर मर्द संग, गैर मर्द संग आंख लड़ावे, ऐसी ब्याही मरियो रे। गैर मर्द संग आँख लड़ावे, ऐसी ब्याही मरियो रे। और किसी चीज का घमंड न करियो, ओ किसी चीज का घमंड न करियो, करके जो ये तो रही कि कैसे भाई को मर जाना चाहिए, कैसी माँ को मर जाना चाहिए, कैसी बेटी को मर जाना चाहिए। लेकिन आज के जमाने में क्या हो रहा है, सब आस करते हैं बेटे की कि बेटा होना चाहिए, लेकिन बताया प्रेमी श्रोताओं, बेटे के लिए एक बहू की जरूरत होती है और अगर बेटे के लिए बहू चाहिए तो बेटियां भी होनी बहुत जरूरी है। लेकिन आज के जमाने में ऐसे खानदान है, अभी एक कहानी पढ़ी थी मैंने कि एक एक घर में चार बेटियां हो जाती हैं, चार बेटियां हो गई। आया अपनी पत्नी के पास, बोला कि चार तो हो गई हैं, अब क्या पांचवी हो गई ना तो मार दूंगा। कहने लगी कि इसमें मेरी क्या गलती है, अरे भगवान दे रहा है, मैं क्या कर सकती हूँ। लेकिन भगवान की ये करनी हुई कि उसको पांचवी भी बेटी हो जाती है। वो बाप क्या करता है, बेटी को बाहर सड़क पे छोड़ के आ जाता है। एक दिन छोड़ के आया, कोई लेके नहीं गया। दूसरे दिन फिर छोड़ने चला गया, कोई लेके नहीं गया। एक हफ्ते तक ऐसे ही करता रहा, लास्ट में बेटी को घर लेके आ जाता है। लेकिन बेटा हुआ, उसकी नीयत अच्छी होने के बाद बेटा हो गया। जैसे बेटा होता गया, एक बेटी उसकी मरती चली जाती है, लास्ट में एक बेटी बचती है। अगर बेटी है तो ये समझो बहू भी होगी, और बहू है तो ये समझो माँ बापों की भी सेवा जरूर होगी। क्या बताया दूसरी कली में? और यार की बेटी है, यार की बेटी बहन तक कैसे, यार की बेटी
बहन तक कैसे,
ऐसा यार मरियो हवस आग में अंधा हो जा, ऐसा जार मरियो रे। बेटी मारी जाए गर्भ में, वो परिवार मरियो रे। भाई के घर, भाई के घर, भाई के घर हिस्सा मांगे, ऐसी बहन चंडाल
भाई के घर हिस्सा मांगे, ऐसी बहन चंडाल मरियो रे।
और हो जाएगा पछताना रे लोगा, ओ हो जाएगा पछताना रे लोगा, और अपनी मां। आजकल बेटा बड़ा हो जाता है तो माँ बाप के कंधे चौड़े हो जाते हैं कि बेटा बड़ा हो गया है, नई नवेली दुल्हन लेके आएगा। और दुल्हन लेके आने के बाद माँ ये सोचती है कि बेटा बहू कुछ करे या ना करे, लेकिन शाम को एक बार मेरे पैर जरूर दबा दिया करे। हर माँ की इच्छा होती है। यहाँ पर सभी ज्यादा से ज्यादा शादीशुदा बैठी हैं, एक बार हाथ खड़े करके वो बताएं जो अपने रात को सासू के पैर दबाती हो। एक बार हाथ खड़े करके बताना जो अपने सासू के पैर दबाती हो। कोई भी नहीं दबाती? एक आधी तो होगी। चलो एक तो मिली, इतनी सारी बैठी है लेकिन एक ही है जो पैर दबाती है। आप सबसे पूछती हूं, माँ बापों का तो जमाना गया, सिर्फ बहू का जमाना रह गया है। आप में से कितने हैं जो रात को बहुओं के पैर दबाते होंगे अपनी के? अरे ताऊ, <laughs> एक बार ताऊ के लिए जोरदार ताली बजा दो। ताऊ ने अपने माँ बापों के पैर दबाए ना हो या ना दबाए हो, लेकिन अपनी बहू के जरूर दबाए हैं। क्या बताया तीसरी कली में कि कैसे कैसे बेटे को मर जाना चाहिए, क्या बताया सुनेगा।
हम भी बैठे।
और पूत कपूत, पूत कपूत बने जो बेटा, पूत कपूत बने जो बेटा, वो दुराचारी मरियो रे। इसकी सुन के उसते कह दे वो लंकारी मरियो रे। जिस्म बेच के नोट कमावे ऐसी नारी मरियो रे। दूजी ब्याह के, दूजी ब्याह के, दूजी ब्याह के लावे ऐसा बलम हजारी मरियो रे। और खोटे करतब दुख दे जाने, खोटे करतब दुख दे जाने, क्यों ना दिल समझ।
दुनिया पीती खाती है, आजकल का जमाना ये है कि इंसान खाए बिना रह सकता है, पिए बिना नहीं रह सकता। पीना खाना भी चाहिए, पीने खाने में कोई बुराई थोड़ी है, लेकिन जिस पीने खाने से इज्जत बिगड़ती हो वो पीना खाना भी बेकार है। बताया प्रेमी श्रोताओं, अगर कोई इंसान दारू पीता हो और दो चार पौए लगा के, दो चार पौए की तो छोड़ो, आजकल तो एक पैक भी किसी पे नहीं झेलता। एक पैक मार के ये समझो उससे बड़ा पहलवान कोई नहीं है पूरे गांव में। अगर कोई इंसान एक पैक लगा के चुपचाप घर में सो जाता हो तो पता नहीं लगता कि फलाने इंसान ने कोई ऐप भी कर रखा है। लेकिन अगर कोई इंसान दारू पीता है, बहुत बहुत धन्यवाद, और दारू पीने के बाद उसे ये मालूम ना हो कि वो नालियों में पड़ा है, नालियों की तो छोड़ो, उसका कुत्ते भी मुंह चाट रहे होते हैं, कुछ बेरा नहीं। अगर इंसान को पीनी चाहिए इतनी जिससे इज्जत नहीं बिगड़े। क्या बताया, बहुत बहुत धन्यवाद। श्याम सुंदर कलवाड़ी वाले 100 रुपए से सम्मान करते हैं, बहुत बहुत धन्यवाद। और 100 रुपए से हमारे एक संत जी भी आशीर्वाद देके गए हैं, बहुत बहुत धन्यवाद। क्या बताया, और इज्जत बिगड़े, इज्जत गा मैं रही हूं, दर्द तुम्हारे उठ रहे हैं।
दर्द पैक कम बनवा दिए।
अच्छा असर अब हो रहा है <laughs> सूंघने से भी आजकल नशे होते हैं।
ठेकेदार है।
क्या बताया, सुनिएगा। और इज्जत बिगड़े पीने तेरे, इज्जत बिगड़े पीने पीना खाना मरियो, जात बिगाड़े, जात बिगाड़े रिश्तेदार वो नया पुराना मर्यादा न तोड़े ऐसा गंदा गाना तुलना करता, तुलना करता कवियों की वो
हाँ।
सतन खटाना मरियो रे, तुलना करता कवियों की वो सतन खटाना मरियो।
और खोटे करता दुख दे जाएंगे, ओ खोटे करता दुख दे जाएंगे, झूठी सब मोह माया रे, और सोच समझ के चलियो लोगों, पूरा जमाना। ताऊ जी को नींद आ रही है, गिर जाते बेचारे अभी। दुनिया पीती खाती है, आजकल का जमाना ये है कि इंसान खाए बिना रह सकता है, पिए बिना नहीं रह सकता। पीना खाना भी चाहिए, पीने खाने में कोई बुराई थोड़ी है, लेकिन जिस पीने खाने से इज्जत बिगड़ती हो वो पीना खाना भी बेकार है। बताया प्रेमी श्रोताओं, अगर कोई इंसान दारू पीता हो और दो चार पौए लगा के, दो चार पौए की तो छोड़ो, आजकल तो एक पैक भी किसी पे नहीं झेलता। एक पैक मार के ये समझो उससे बड़ा पहलवान कोई नहीं है पूरे गांव में। अगर कोई इंसान एक पैक लगा के चुपचाप घर में सो जाता हो तो पता नहीं लगता कि फलाने इंसान ने कोई ऐप भी कर रखा है। लेकिन अगर कोई इंसान दारू पीता है, बहुत बहुत धन्यवाद, और दारू पीने के बाद उसे ये मालूम ना हो कि वो नालियों में पड़ा है, नालियों की तो छोड़ो, उसका कुत्ते भी मुंह चाट रहे होते हैं, कुछ बेरा नहीं। अगर इंसान को पीनी चाहिए इतनी जिससे इज्जत नहीं बिगड़े। क्या बताया, बहुत बहुत धन्यवाद। श्याम सुंदर कलवाड़ी वाले 100 रुपए से सम्मान करते हैं, बहुत बहुत धन्यवाद। और 100 रुपए से हमारे एक संत जी भी आशीर्वाद देके गए हैं, बहुत बहुत धन्यवाद। क्या बताया, और इज्जत बिगड़े, इज्जत गा मैं रही हूं, दर्द तुम्हारे उठ रहे हैं। <laughs> अच्छा, असर अब हो रहा है।
दर्द पैक कम बनवा दिए।
<laughs> सूंघने से भी आजकल नशे होते हैं।
ठेकेदार है।
क्या बताया, सुनिएगा।
और इज्जत बिगड़े पीने तेरे, इज्जत बिगड़े पीने ते, पीना खाना मरियो रे। जात बिगाड़े, जात बिगाड़े रिश्तेदार वो नया पुराना मरियो रे। मर्यादा न तोड़े ऐसा गंदा गाना मरियो रे। तुलना करता कवियों की वो
सतन खटाना मरियो रे। तुलना करता कवियों की वो सतन खटाना मरियो।
और खोटे करतब दुख दे जाएंगे, ओ खोटे करतब दुख दे जाएंगे, झूठी सब हो।
झूठ
और सोच समझ के चलिया पूरा जमाना।
झूठ
ताऊ जी को नींद आ रही है, गिर जाते बेचारे अभी।